इस फिगर में फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक चैनल में मूवमेंट आपको दिखाई दे रही है। That means एक रेंज में मूवमेंट है। नीचे वाली green line as a support act कर रही है और red line as a resistance act कर रही है और एक रेंज फॉर्म हो गई है कुछ पॉइंट की और उसी रेंज के बीच में ये ट्रेड करते हुए कंटिन्यूसली ऊपर यहाँ पे मूवमेंट दिखा रहा है। इसे हम BULLISH CHANNEL मूवमेंट भी बोल सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरीके का अगर पैटर्न बनता है तो जनरली मैं अपनी ओपिनियन बता देता हूँ यहाँ पे, अगर ये रेड कलर की लाइन को ब्रेक करके अपसाइड में एक ब्रेकआउट देता है और वहाँ पे हम जो है ये रिटेस्ट के लिए आता है या this and that thing करता है, तो वहाँ पे मैं बाई साइड की पोजीशन नहीं बनाता हूँ या बनाता भी हूँ तो कम पोजीशन, कम क्वांटिटी के साथ बनाता हूँ। और दूसरा जो मेरा टारगेट रहता है फ्रेंड वो कम पॉइंट्स का रहता है, क्योंकि अपसाइड में अगर ये ब्रेकआउट देगा तो इसके चांसेस पूरे पूरे रहते हैं, मूवमेंट ये कम करे वहाँ से और हो सकता है ये वहाँ से रिवर्सल भी ले ले। और सेकंड थिंग मैं इसमें बता दूँ, अगर ये ग्रीन कलर की लाइन को यहाँ पे ब्रेकडाउन देता है तो मैं इसमें पोजीशन बनाने में पूरा पूरा इंटरेस्टेड रहता हूँ, क्योंकि उसका रीज़न मैं बता देता हूँ। यहाँ पे अगर ये ग्रीन कलर की लाइन को ब्रेक करता है और यहाँ पे दूसरी कैंडल उसके लो को ब्रेक करती है तो यहाँ पे बहुत फास्ट मूवमेंट होती है। उसका रीज़न क्योंकि इस पे जगह जगह बायर्स एक्टिवेटेड है जिन्होंने इसको बाई करके रखा है। जब ये सेल साइड में नीचे की तरफ ब्रेक करता है तो उनके स्टॉप लॉस हिट होने स्टार्ट हो जाते हैं और वो अपनी पोजीशन को कवर करने के लिए, बाई पोजीशन को कवर करने के लिए उन्हें सेल करना पड़ेगा। तो सेल में पोटेंशियल और ज़्यादा आ जाता है और सेलर्स भी वेट करने होते हैं, तो डबल पोटेंशियल के साथ यहाँ पे डाउनवर्ड मूवमेंट हमें देखने को मिलती है।